ताजमहल वैसे तो इंडिया में काफ़ी सारी जगहें हैं घूमने के लिए, लेकिन उनमें से एक सबसे खूबसूरत जगह है ताजमहल, जो कि आता है 7 वंडर्स ऑफ वर्ल्ड में। तो आज उसी को एक्सप्लोर करने वाले हैं हम इस वीडियो में। और मेरे साथ है कुछ मेरे सहपाठी मतलब क्लासमेट्स, जो कि सुबह उठते हैं 10 बजे, लेकिन ये प्राणी आज सुबह 5 बजे उठ चुके हैं। आइए मैं उनसे मिलाता हूँ आप सबको।
आते हैं राजेश भाई, जिन्होंने पूरी ट्रिप स्पॉन्सर करी है, और ये है शिवम भाई मोमोज बेचने जा रहे हैं,
और मैं इसका पिट्टू इसका सामान ढो रहा हूँ। ये हमारा
ये अरमान भाई नमाज पढ़ने जा रहे हैं वहाँ,
ये हमारा बदल
और ये जेब काटने जा रहे हैं। इस बंदे से दूर रहे। अगर आपको कहीं दिखे तो कंप्लेन कर दे।
पूरे आगरा, पूरे दिल्ली, पूरे बदल
और थोड़ी देर के बाद आ गई हमारी ट्रेन, जिसमें हम बैठ गए हैं और ट्रेन निकल चुकी है फरीदाबाद स्टेशन से। अब अपने नेक्स्ट स्टॉप पे रुकेगी, जो कि है मथुरा। वैसे तो विंडो सीट का नाम मेरे हवाले होता है, लेकिन मैं विंडो सीट राजेश भाई को निछावर कर देता हूँ, क्योंकि ट्रिप भाई ने ही स्पॉन्सर करी होती है, तो नो कॉम्प्रोमाइज़। और थोड़ी देर के बाद आ जाता है मथुरा वृंदावन।
मथुरा वृंदावन होटल में दोनों भाइयों ने 40 40 40 गुजिया दवाइयाँ।
बात यह है कि 500 रुपये है ना, वो देगा कौन?
हाँ भाई, मथुरा वृंदावन होटल में कितने दवाई दोने? दो। जनहित में जारी भाई, ये बंदा दिख जाए।
और थोड़ी देर बाद निकल जाती है ट्रेन अपने नेक्स्ट डेस्टिनेशन के लिए, जो कि है आगरा, जो कि हमारा भी फाइनल डेस्टिनेशन है। तो हम वहाँ पे उतरेंगे। तब तक मैं विंडो सीट का थोड़ा सा मज़े ले लेता हूँ।
फिर आगरा स्टेशन पर उतरते ही हमें ये नज़ारा देखने को मिलता है, जहाँ पे एक फॉरेनर को एक टैक्सी वाला कन्विंस कर रहा होता है। तो भाई यहाँ पे मज़ेदार चीज़ ये होती है कि भाई ना टैक्सी वाले को इंग्लिश आती है ना फॉरेनर को हिंदी। तो भाई समझा रहे होते हैं, हाई आगरा गो ताजमहल।
भाई क्या हो गया भाई?
भाई मैटर हो गया, पैसे ले लिए, दे नहीं रहे
भाई क्या हो गया भाई?
फिर हम यहाँ एक फंस जाते हैं स्कैम में। ये लोग हमसे 600 रुपये लेते हैं और फुल डे घुमाने का वो करते हैं कि आगरा में जो भी फेमस जगह हैं वहाँ हम घुमाएंगे। लेकिन इसके बाद हमारे साथ क्या होता है मैं आपको ब्लॉग में आगे दिखाता हूँ। तो हम यहाँ पे 600 रुपये की पर्ची कटवा चुके होते हैं और फिर थोड़ी देर के बाद हमारी गाड़ी आती है और फिर हम उसमें भरे जाते हैं। उसके बाद हमारा आगे देखो क्या है क्या प्लान। वो 5-6 जगह बता रहा है हमें, लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये लेके जाएगा। तो वैसा ही हुआ, सेम एग्जैक्ट।
कैब आ गई हमारी, अब इसमें जाएंगे हम पूरा।
भाई कैब बोलकर हमें ऑटो रिक्शा में ठूस के बिठा दिया है। चलो कोई नहीं, ये भी सह लेंगे। अब नेक्स्ट जो जगह है फर्स्ट बालाजी मंदिर, वहाँ हमको ये विज़िट कराने वाले हैं। बाहर मौसम भी बढ़िया है और नज़ारा भी मस्त है। जब ये लो व्यू लो आप थोड़ा आगरा का।
तो गाइस ट्रिप शुरू होने से पहले हमने सोचा बालाजी का आशीर्वाद ले ले। सब बोलो जय श्री बालाजी, जय हो। और तो ही बोल अरमान जी, हाँ जय श्री बालाजी। चलो जय हो Balaji. Now guys we are at the entry gate of Taj Mahal. हमारे भाई लोगों ने, ये है अरमान भाई, ये अरमान भाई देखो भाई, ये है राजीव भाई।
तो हम ताजमहल आ चुके हैं, अब बाकी देखेंगे आगे क्या होता है।
फतेहपुर मस्जिद, फतेहपुरी मस्जिद।
चटाई तो खरीद लेता,
दो ब्लॉगर हैं।
ताजमहल इतना काला है क्या? आकाश वीडियो बना के मेरे को सेंड कर दियो।
और साइड में जो ये गैलरी स्टेप दिख रही है, ये यहाँ पे आज से 20 साल पहले तक मीना बाज़ार लगता था, जैसे कि दिल्ली में लगता है रेड फोर्ट के अंदर, वैसे ही यहाँ पे आगरा की सभी फेमस चीज़ें मिलती थी।
धूप भी एकदम सर पे है। आकाश भाई ब्लैक कपड़े पहन के आए हैं।
लेकिन फिर गवर्नमेंट ने इसको बैन कर दिया, क्योंकि I don't know क्या रीज़न रहा होगा, लेकिन बैन कर दिया है।
ले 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 भाई ले, तेरे को ले लिया। ये है एंट्री गेट और वो है द ताज।
बचपन से जो एंथुसियाज़्म था कि हम ताजमहल देखे, डेल्टा के कॉपी के कवर पेज पे देखते देखते हम थक गए थे, वो एंथुसियाज़्म अब ख़त्म होने वाला है और हम सीधा एकदम ताजमहल को अपनी आंखों से देखने वाले हैं, कॉपी के कवर पेज को छोड़ के। आज काफ़ी क्राउड है क्योंकि हम होली के एकदम जस्ट नेक्स्ट डे आए हैं और यहाँ पे क्राउड इसलिए है क्योंकि बहुत सारे फॉरेनर और बहुत सारे लोग वृंदावन भी आए हैं, तो वृंदावन के बाद उन्हें यही प्लेस लगी पास में, तो वो यहाँ विज़िट करने आए हैं। और धूप भी काफ़ी कड़क है, लेकिन मैं आपको सीधा व्यूज़ दिखाता हूँ। ताजमहल देखो, एक झलक दिख रही है।
अब आपको कुछ सिनेमैटिक
जैसे ही हम उसके पास जाएंगे एक अलग ही अट्रैक्शन टाइप हो जाएगा और आपकी आंखों में वही बस जाएगा। वो इतना तगड़ा लग रहा है कि मेरे को नहीं लगता कि कैमरे में डायरेक्ट फोकस हो पाएगा। चलो देखते हैं आगे क्या होता है।
भाई ने असली ताजमहल के साथ फोटो खिंचवा ली है।
और जैसा मैंने कहा था सेम वैसा ही हो रहा है, आगे कैमरा फोकस नहीं कर पा रहा है, इतनी ब्राइटनेस है उसमें ताजमहल में। और क्राउड भाई उम्मीद से ज़्यादा है यहाँ पे, और सभी क्राउड भाई फ़ोन कैमरा मोबाइल फ़ोन जो भी है इनके पास कैप्चर करने के लिए खोल के खड़े हैं कैप्चर करने के लिए। भाई खूबसूरत तो है ताजमहल, तो कैप्चर करने वाली चीज़ें हैं, इसलिए भाई कैप्चर कर रहे हैं सभी। और मैंने एक चीज़ रियलाइज़ करी है कि भाई यहाँ पे आओ, एक नहीं दो चीज़, कि आप अगर आओ तो सर्दियों में आओ, और हो सके तो कपल हो तो ज़्यादा बढ़िया है, या फिर अपने लव वंस के साथ आओ। यहाँ भाई मैं जिसको देख रहा हूँ सब कपल हैं।
तो गाइस सामने जो दिख रहा है आपको यही है ताजमहल, द ताज।
गाइस जैसे जैसे ताजमहल के पास आ रहे हैं वैसे वैसे बड़ा लग रहा है काफ़ी।
ताजमहल बड़ा होता जा रहा है ना।
ताजमहल काफ़ी बड़ा होता जा रहा है। सुनो ना संगी
तो लेके चलता हूँ ताजमहल के सबसे खूबसूरत पॉइंट पे, मतलब सबसे खूबसूरत व्यू पॉइंट जो कि है यमुना रिवर व्यू पॉइंट, जहाँ पे ये माना जाता है कि काफ़ी अलग कारीगरी करी गई है, क्योंकि यहाँ पे शाही लोग आया करते थे, जो कि इधर से आगे जाके लेफ़्ट की तरफ है, वहाँ से यमुना रिवर दिख। वहाँ पे एक पोर्ट भी है, मतलब बंदरगाह, जहाँ पे पुराने ज़माने में लोग नाव से आया करते थे, जो भी शाही लोग थे, और वो वहीं पे एंट्री लिया करते थे उसी तरफ से ताजमहल में। तो चलो देखते हैं, लो आप कुछ सिनेमैटिक्स व्यू लो ताजमहल के।
यार मेरे पेपर है, बच्चे पढ़ रहे हैं, तुझे पता तो इस टाइम।
भाई धूप भी बहुत कड़क है यहाँ पे, एकदम धूप ऐसा जला देने वाली।
अबे आना आजा, तेरी फोटो तो मैं क्लिक करूंगा, आजा।
बिना किसी देरी के आगे हम यमुना रिवर पॉइंट पे लेके चलते हैं आपको। ये ताजमहल और ये रहा यमुना रिवर पॉइंट। भाई मुझे एक चीज़ यहाँ पे बहुत बेकार लग रही है, जो कि है ये यमुना नदी, जो कि हम इंसानों ने ही गंदी कर दी है, नाले जैसी हो गई है। और ये है पोर्ट जो कि बंद है फ़िलहाल।
लेकिन फिलहाल बंद हो रहा
भाई यमुना नदी ही नहीं, बाकी जितनी भी नदियाँ हैं सब हमने ही गंदी कर दी है, बेकार है ये, नहीं करना चाहिए। थोड़ी देर के बाद मैं आ जाता हूँ 200 रुपये की टिकट लेके ऊपर, जहाँ पे माना जाता है कि कब्र है, लेकिन वो फेक कब्र है, असली कब्र तो तहखाने में है। और यहाँ पे वीडियो बनाने भी अलाउड नहीं होता है, लेकिन फिर भी पता नहीं कैसे मेरा फ़ोन खुला रह जाता है, समझ रहे हो। मैं लैंडस्केप और पोर्ट्रेट दोनों को मिक्स करके एक अलग से मोड में ही वीडियो बना रहा हूँ। भाई पता नहीं क्या ही वीडियो आई होगी, बट आप इसी को देख के काम चला लो। बाकी आप आओ तो आप यहाँ विज़िट कर सकते हो। और ऊपर आने के लिए यहाँ पे एक नीले जूते मिलते हैं, उसे पहनना पड़ता है, सबसे ज़रूरी, वरना एंट्री नहीं है। फिर मैं प्रेरित होकर लड़कियों से अपना दुपट्टा तो नहीं होता मेरे पास, रुमाल लेके भागता हूँ।
हाल ही में खुली होती है यहाँ पे आगरा में मेट्रो, तो उसका जायज़ा लेने के लिए हम मेट्रो लेते हैं मीना बाज़ार के लिए, जहाँ से भाई ताजमहल का लुक एकदम तगड़ा आ रहा होता है, एक और अच्छा व्यू मिल रहा होता है। फिर मुझे मिलता है ऐसा प्राणी जिसके जूते देखकर मैं सोच में पड़ जाता हूँ कि भाई ये जूते हैं क्या ये।
है। भाई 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 जूते कहाँ से लिए? जूते कहाँ से लिए?
बनवाए भाई ने जूते।
तो अब हम जाने वाले हैं एक शॉप पे, मीना बाज़ार नाम की शॉप है। यहाँ पे सारे क्रॉकरी आइटम्स और डेकोरेटिव आइटम्स जो कि हैंडमेड होते हैं और साड़ी वगैरह सब चीज़ मिलती है, पेठे भी मिलते हैं, जो भी आगरा की चीज़ें हैं वो यहाँ मिलती हैं और ज्वेलरीज भी हैं लड़कियों की, ऐसी है कुछ देखो। तो आप यहाँ आ सकते हैं, लेकिन फिर यहाँ पे भी स्कैम हो सकता है।
नेपाल का है तू? ये बता, नेपाल का है? नेपाल का है क्या? कह रहा है ये। अबे नेपाल का है क्या तू?
ਮੈਂ ਗਿਰਿਆ ਹੋਇਆ ਬੰਦਾ ਜਮਾ ਨੀਚ ਬੱਲੀਏ, ਔਰਾਂ ਕੇ ਸਿਰਾਂ।
और इसी के साथ हमारी वीडियो होती है ख़त्म। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कर दें चैनल को, और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय।